नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर सत्तानवे। ये हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका होने वाली है उनतीस OCTOBER 2020 की। यहाँ पर बच्चे अपनी क्लास का सेक्शन लिखेंगे, इधर अपना नाम लिखेंगे और इधर अपने टीचर यानी अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हम फिर से पाठ एक मन के भोले भाले बादल के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप ये कविता दोबारा से पढ़ना चाह रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा पुरानी worksheet का, जिसमें मैंने ये पाठ पढ़ाया है। आप उस पर जाकर ये पाठ पढ़ सकते हैं। ये पाठ हमारी हिंदी के पाठ्य पुस्तक rimjhim से है। चलिए इस worksheet को हम शुरू कर लेते हैं। प्यारे बच्चों, हमने कविता मन के भोले भाले बादल पढ़ी। आइए अब हम इस कविता से कुछ और सीखते हैं। बच्चों, आपने देखा कि कविता की पंक्तियों में कुछ मिलती जुलती आवाज़ वाले शब्द आए, जैसे कि बालों गालों, ठीक है, लाते जाते, तूफानी शैतानी आदि। मिलते जुलते समान लय वाले शब्द तुकांत शब्द कहलाते हैं। तो तुकांत शब्द कौन से हो गए? वो शब्द हो गए जिनकी आवाज़ मिलती जुलती होती है, ठीक है, जिनकी लय मिलती जुलती होती है। इनको हम इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे ऊपर उन्होंने उदाहरण दिए हैं और ये हमने कविता में भी पढ़े थे, जैसे बालों गालों, लाते जाते, तूफानी शैतानी। तो इनकी आवाज़ एक जैसी सी है, तो इनको हम क्या बोलते हैं? इनको हम तुकांत शब्द या इंग्लिश में राइमिंग वर्ड्स बोलते हैं। चलिए अब हम कुछ प्रश्न कर लेते हैं। प्रश्न नंबर एक में लिखा है कि निम्नलिखित शब्दों के तुकांत शब्द और कौन से कविता में दिए शब्दों के अलावा सोचकर लिखिए। तो यहाँ पर हमें दो शब्द दिए हैं, यहाँ पर हमें इनके तुकांत शब्द लिखने हैं, इन जैसी आवाज़ वाले शब्द लिखने हैं, लेकिन कविता में आए जो शब्द है उनका इस्तेमाल नहीं करना, हमें कुछ अलग से शब्द बनाने हैं और वो यहाँ पर लिखने हैं। चलिए, तो उदाहरण के तौर पर हम लिख सकते हैं, जैसे पहला शब्द है शैतानी, तो शैतानी का तुकांत शब्द हो सकता है एक मस्तानी। मस्तानी क्या? जो अपने में मस्त रहे, ठीक है, तो मस्तानी हम यहाँ पर लिख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, तो ये एक तुकांत शब्द हो गया। और क्या तुकांत शब्द हो सकता है शैतानी का? एक हो सकता है बेईमानी, ठीक है, जो डिसऑनेस्ट होता है, सच नहीं बोलता, बेईमानी करता है, धोखा देता है, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं बेईमानी, इस तरीके से। आगे क्या है? अगला शब्द है काले, तो इससे मिलते जुलते शब्द यानी इसके तुकांत शब्द क्या हो सकता है? एक हो सकता है बाले, ठीक है, जो कान के बाले होते हैं। दूसरा क्या हो सकता है? वो हो सकता है नाले, ठीक है, जो नालियाँ होती हैं वो वैसे नाले। तो इस तरीके से आप कोई भी शब्द बना सकते हैं जिनकी आवाज़ या लय एक जैसी सी हो, ठीक है, और वो उनके तुकांत शब्द बन जाएंगे। चलिए अब हम आगे हैं प्रश्न नंबर दो पर। यहाँ पर लिखा है कि कविता के आधार पर सही वाक्यों के सामने ठीक का निशान व गलत वाक्यों के सामने गलत का निशान लगाइए। तो जो बात यहाँ पर सही होगी उसके आगे हम टिक लगा देंगे, ठीक का निशान लगा देंगे, और जो गलत होगी उसके आगे हम क्रॉस का निशान लगा देंगे, गलत का निशान लगा देंगे। चलिए पहला वाक्य क्या है? बादल सबका कहा मानते हैं। तो जैसे हमने कविता पढ़ी उसमें तो ऐसा नहीं था, ठीक है, वो अपनी ही मनमानी करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, ये वाक्य गलत है तो क्रॉस का निशान लगा देंगे। फिर अगला वाक्य क्या है? बादल मोर के पंख लगाए हुए हैं। तो कहानी में यानी कविता में तो ऐसा नहीं था, वो किसके पंख लगाए हुए थे? ऐसा लग रहा था कि मानो परियों के पंख हैं, ठीक है, मोर के पंख तो नहीं थे, तो ये भी गलत हो गया। फिर क्या है तीसरा? बादल झर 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 पानी बरसाते हैं। तो हाँ, जब बारिश होती है तो वो झर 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 पानी बरसाते हैं, ये वाक्य सही है और कविता में भी सही है, वहाँ पर लिखा हुआ था। तो लास्ट हमारा है बादल कभी कभी जिद्दी बन जाते हैं, तो ये भी हमने कविता में पढ़ा था, इसलिए ये भी सही है। चलिए अब हम आ जाते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं पानी हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है, यानी बहुत ही ज़रूरी है। अगर पानी नहीं होगा तो कोई भी जीवित नहीं रह सकेगा, इसलिए हमें पानी की बर्बादी को रोकना चाहिए। एक दिन जब रानी विद्यालय जा रही थी तब उसने देखा कि रास्ते में एक पानी का नल खुला हुआ है और पानी बेकार में ही बह रहा है। रानी उस नल को बंद करना चाहती है, लेकिन वहां पहुंचने में उसे थोड़ी परेशानी हो रही है। क्या आप रानी को नल तक पहुंचाकर पानी की बर्बादी को रोकने में मदद करेंगे? यानी यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर ये एक मेज़ दी हुई है, इसको हमें पहुंचाना है। ये इधर रानी है, इधर बीच में पानी का नल है, तो यहाँ पर हमें रास्ता ढूंढना है। तो ये देखिए आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, फिर कहाँ जाएंगे, इधर नीचे आ जाएंगे, इधर आ जाएंगे, इधर आ जाएंगे। ये लीजिए पहुंचा दिया हमने रानी को नल तक। तो इस तरीके से आप इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। जो बच्चे ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं, जिनके पास व्हाट्सएप में ये आता है, उनको ज़रूरी नहीं है इस तरीके से कुछ भी बनाना, आप इस क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर चार पर। बच्चों, क्या आपको भी लगता है कि नीचे दिए गए चित्र में कुछ गलत हो रहा है?
बताइए तो क्या। अब देखिए यहाँ पर एक चित्र है, यहाँ पर एक बच्चा ब्रश कर रहा है दांतों को, ठीक है, लेकिन ये क्या, इसके सामने वॉश बेसिन में टूटी तो चल रही है और उसमें से पानी भी गिर रहा है, और वो भी तब जब वो उस पानी को इस्तेमाल ही नहीं कर रहा। तो ये तो पानी की बर्बादी हुई है ना। तो इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि जब लड़का इस पानी को इस्तेमाल नहीं कर रहा है, उसने फिर भी पानी का नल खोल रखा है और वह पानी को बर्बाद कर रहा है। तो इसके आंसर में हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि पानी का नल बेवजह, ठीक है, जब उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा तो वो बेवजह खुला है और, और क्या हो रहा है, उससे पानी बर्बाद हो रहा है। तो ये इस चित्र में गलत हो रहा है। इस तरीके से आप यहाँ पर ये आंसर लिख सकते हैं।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।